हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है कार्तिक और आप सभी को स्वागत करता हूं K tech monitor YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने फेसबुक पेज के स्टार्स को सेटअप या इनेबल कैसे करें। हाँ दोस्तों, अगर आप अपने फेसबुक पेज पर स्टार्स मोनेटाइजेशन करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। मैं आपको इस वीडियो में सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। बट दोस्तों, अपने फेसबुक पेज के स्टार्स को सेटअप या इनेबल करने के लिए कुछ क्राइटेरिया है जिसको आपको पूरा करना पड़ेगा। जैसे कि आपके फेसबुक पेज पर वन के फॉलोअर्स होना चाहिए, तभी आप फेसबुक पेज पर स्टार्स मोनेटाइजेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों, मेरे फेसबुक पेज पर फोर के प्लस फॉलोअर्स हो चुके हैं। तो चलिए मैं अपने फेसबुक पेज के स्टार्स को सेटअप करके दिखाता हूँ। दोस्तों, सबसे पहले अपने मोबाइल में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपने फेसबुक प्रोफाइल के स्टार्स को इनेबल करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर अपने प्रोफाइल को ओपन करना है। अगर आप अपने फेसबुक पेज के स्टार्स को इनेबल करना चाहते हैं तो दोस्तों अपने फेसबुक पेज को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पर्सनल डैशबोर्ड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है एंड दोस्तों यहाँ पर मोनेटाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसमें यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर स्टार्स को सेटअप करना है, क्योंकि दोस्तों अभी स्टार्स ही अवेलेबल है। बाकी यहाँ पर bonus, live ads, in stream ads, subscription ये सब एलिजिबल नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर सिर्फ मेरा स्टार्स ही एलिजिबल है, जो कि यहाँ पर सेटअप करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सेटअप का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इसमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है अर्न मनी विथ स्टार्स। आपको स्टार्स मिलेंगे, आपके जो फैंस हैं वे सब स्टार्स सेंड करेंगे, जिसमें आपको पैसे अर्न होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि आपको legal first name and legal last name, date of birth, country ये सब टाइप करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जितने भी फॉर्म खुलेंगे वो सारे फॉर्म को आपको भरना है। तो दोस्तों उससे पहले आप अपने Aadhaar card and PAN card को अपने पास रख लीजिए, जिससे आपको भरना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लीगल फर्स्ट नेम पर अपना फर्स्ट नेम को टाइप कर लेना है, जो कि आपके आधार कार्ड में होंगे। तो दोस्तों चलिए मैं अपना फर्स्ट नेम को टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लीगल लास्ट नेम पर अपना लास्ट नेम को टाइप करना है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ पर अपना डेट ऑफ बर्थ को टाइप कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से फॉर्म को भर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर आपका कंट्री यहाँ पर सेट रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बिजनेस टाइप पर यहाँ पर इंडिविजुअल यहाँ पर सेट कर लेना है। इंडिविजुअल इसलिए दिए हैं क्योंकि दोस्तों हम लोग वीडियो क्रिएटर हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे। ऑटोमेटिक जो पहले टाइप किए वही यहाँ पर आ चुका है, जो कि यहाँ पर सिर्फ आपको मिडिल नेम टाइप करना है एंड यहाँ पर अपना एड्रेस को टाइप करना है एंड सिटी, स्टेट, अपना postal code, mobile number, email ID and यहाँ पर पैन कार्ड का नंबर भी टाइप करना पड़ेगा। तो दोस्तों चलिए ये फॉर्म को भर लेते हैं। दोस्तों फाइनली यहाँ पर सारे डिटेल्स को भर चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक फर्स्ट नेम लेगा जो कि पहले टाइप किए थे एंड यहाँ पर आपको मिडिल नेम टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लास्ट नेम ऑटोमेटिक से टाइप रहता है। उसके बाद दोस्तों अपना डेट ऑफ बर्थ भरना है एंड यहाँ पर अपना एड्रेस भरना है जो कि आप अपने आधार कार्ड से भर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना सिटी देना है, अपना स्टेट देना है, अपना पिन कोड देना है, पोस्टल कोड एंड दोस्तों मोबाइल नंबर देना है एंड यहाँ पर अपना ईमेल आईडी देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर टाइप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टिक मार्क लगाना है एंड यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर दो ऑप्शन दिया हुआ है। पहला manually link bank account and दूसरा लिंक योर पेपल अकाउंट। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास पेपल अकाउंट है तो ये पेपल अकाउंट पर टिक लगाना है। एंड दोस्तों अगर आप बैंक अकाउंट लिंक करना चाहते हैं, बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं तो दोस्तों मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट पर टिक लगाना है। दोस्तों यहाँ पर सबसे बेस्ट है मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट। आप अपने बैंक अकाउंट को जोड़ लीजिए जिससे आपको आगे चल के कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट पर टिक मार्क लगाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा एंड नेक्स्ट प्रोसेस जो यहाँ पर खुल के आया है, जो कि यहाँ पर अपना कंट्री नेम होगा एंड यहाँ पर अपना बैंक डिटेल्स को भरना है। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए मैं अपना बैंक डिटेल्स को भर के आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों यहाँ पर फाइनली बैंक डिटेल्स को भर चुके हैं, जो कि यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट पर जो आपका नेम रहेगा उस नेम को यहाँ पर आपको टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर स्विफ्ट कोड को डालना है, जो कि आप गूगल से पता कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है, जो कि आपके पासबुक में इजीली मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिंक पे आउट मेथड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि ऐड योर टैक्स इन्फॉर्मेशन करके एक फॉर्म आएगा, उसको आपको भरना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए ऐड टैक्स इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे। आप अपने फेसबुक प्रोफाइल के आईडी पासवर्ड को यहाँ पर टाइप करके लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों अपने फेसबुक प्रोफाइल को कंटिन्यू करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है टैक्स इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों यहाँ पर टैक्स इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन खुल के आ गया है, जो कि यहाँ पर इस प्रकार से है। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है are you a US citizen, यानी कि दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है कि आप यूएस से है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग नो करेंगे, क्योंकि दोस्तों हम लोग का सिटीजन यूएस नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर नो करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर और एक ऑप्शन खुल के आ गया है, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है are you acting as an intermediary agent और other person receiving payment on behalf of another person. तो दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है कि अनदर पर्सन पेमेंट रिसीव करेंगे कि खुद करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अनदर पर्सन पेमेंट को रिसीव नहीं करेंगे, मैं ऑनर हूँ, मैं खुद पेमेंट को रिसीव करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर नो कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर अपना कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सेम एज परमानेंट एड्रेस पर ही टिक लगा के नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ज़ीरो परसेंट पर टिक मार्क लगाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर पूछा गया था कि आप यूनाइटेड स्टेट में सर्विस परफॉर्मेंस कर रहे हैं क्या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट में ज़ीरो परसेंट परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ज़ीरो परसेंट पर टिक लगाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर आपका सिग्नेचर मांगा जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर अपना सिग्नेचर टाइप कर देना है। तो दोस्तों चलिए मैं सिग्नेचर लगा लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑटोमेटिक आज का तारीख ले लेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टिक मार्क लगा देना है एंड यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है रिव्यू एंड सबमिट। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ये देख लेना है कि आपका नेम एंड एड्रेस सही है क्या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है एंड यहाँ पर सबमिट फॉर्म पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लोडिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर finally your tax information is complete हो गया है, जो कि यहाँ पर इस प्रकार से है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको डन कर देना है। डन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। दोस्तों यहाँ पर फाइनली स्टार सेटअप हो गया है, जो कि यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको इस वीडियो को देखकर काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों इस चैनल पर नए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर इस तरह से टैक्स से जुड़ी वीडियो की जानकारी हमेशा मिलती रहती है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।